जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Vastu Shastra में आपके किचन का महत्व बहुत ज़्यादा है। अगर आपके रसोई में, किचन में वास्तु दोष हो तो पूरे परिवार पर परेशानी आ सकती है। यहाँ तक कि घर के लोगों के स्वास्थ्य पर भी इसका बुरा असर पड़ता है। इसी कारण हर कोई अपने किचन को सुंदर और सही बनाना चाहता है। तो आज हम आपको कुछ खास नियमों के बारे में बताएँगे और आटा गूंथते समय क्या सावधानी रखें, आटा में वो कौन सी चीज़ मिलाएँ कि बरकत बढ़ जाए और साथ ही आपका ये आटा आपके स्वास्थ्य, आपके धन को बढ़ाए। अगर आप अपने किचन को ईशान कोण यानी उत्तर पूरब दिशा में बनाते हैं तो ऐसे लोगों के घरों में पैसे की कमी हो जाती है, रिश्ते भी खराब हो जाते हैं, संतान को भी कष्ट होता है। इसलिए उत्तर पूरब दिशा में भूल कर भी किचन ना बनाएँ। Vastu Shastra की अगर माने तो रसोई को हमेशा आग्नेय कोण यानी दक्षिण पूरब दिशा में ही बनाना चाहिए और नहीं तो इसका बुरा प्रभाव भी पड़ सकता है। अगर आपका किचन दक्षिण पश्चिम दिशा में है तो घर के जो मुखिया हैं यानी जो बड़े हैं उनको कष्ट होता है, मान सम्मान पर भी इसका असर पड़ता है और स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़ता है। तो कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए? अगर देखिए किचन को वैसे तो साफ सुथरा ही रखा जाता है, लेकिन अधिकतर देखा गया है कॉकरोच आ जाते हैं। अगर आपके किचन में कॉकरोच आ जाए तो आर्थिक नुकसान बढ़ा देता है, बिजनेस में लॉस कराता है। अगर रसोई घर का जो गैस चूल्हा है आग्नेय दिशा यानी दक्षिण पूरब दिशा में आप रखते हैं तो बहुत अच्छा, मान सम्मान बढ़ाता है। अगर किचन में बैठकर आप खाना खाते हैं तो राहु ग्रह शांत रहता है, राहु परेशान नहीं करता। यहाँ तक कि राहु ग्रह बिगड़ा हुआ जो रिश्ता है उसको भी संभाल देता है अगर आप रसोई में बैठकर नियमित रूप से भोजन करें तो। रसोई का जो सिंक है हमेशा साफ सुथरा चमकदार रखिए, किसी भी प्रकार का गंदगी बिल्कुल भी ना रखें। और साथ ही रसोई घर में पानी और आग को कभी भी पास-पास मत रखिए। गैस चूल्हा जो है दक्षिण पूरब दिशा में ही रखना है। जब आप रसोई घर में भोजन आप बनाते हैं तो आपका फेस जो उत्तर है दिशा उस तरफ या फिर पूरब दिशा में होना चाहिए। जो धातु के उपकरण है, माइक्रोवेव, मिक्सचर, तमाम चीज़ें दक्षिण पूरब दिशा में रखें। रेफ्रिजरेटर को आप उत्तर पश्चिम दिशा में रख सकते हैं। अगर झाड़ू पोछा या सफाई का कोई सामान रखना है, एक तो किचन में रखना नहीं चाहिए, अगर रखना है तो आप नेतृत्व कोण में रखिए तो उत्तम है। और डस्टबिन को भूल कर भी रसोई में ना रखें, रसोई से हटा कर रखें। हमेशा ही खुला और चौकोर रसोई घर हो, ऐसा आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसके फर्श दीवार का रंग पीला, नारंगी या गेरुआ रखें तो उत्तम है। ब्लू और आसमानी रंग का प्रयोग से आपको बचना चाहिए।
अगर पूरब दिशा में खिड़की खुले रसोई का तो सर्वोत्तम माना जाता है। ईशान कोण में आप जल रखने का स्थान बना सकते हैं और रसोई घर में पूजा का स्थान बनाना अच्छा नहीं माना जाता, इसलिए आप ऐसा ना करें। रसोई घर के पास बाथरूम, शौचालय बिल्कुल भी ना बनाएं। टूटे फूटे बर्तन, झाड़ू बिल्कुल भी ना रखें। दो और बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। रात में भूल कर भी चावल, दही और सत्तू का सेवन ना करें। ऐसा करना लक्ष्मी का निरादर होता है। अगर आप समृद्धि चाहते हैं तो आप खासकर चावल, दही और सत्तू का सेवन रात में ना करें। संभव हो तो एक कांच की कटोरी में एक फिटकरी का टुकड़ा अपने रसोई में कहीं भी रैक वगैरह में आप रख दें। हर छः महीने बाद चेंज करें। तमाम नकारात्मक ऊर्जाओं को ये फिटकरी का टुकड़ा सोख लेगा। तो अब बात करते हैं आपके किचन के आटे की। वही आटा जो रोटियां बनाने के काम आता है। और जब महिलाएं रोटी बनाने के लिए आटा गूँथेंगी तो कौन सी बातों का ध्यान रखेंगी, सावधानियां क्या रखेंगी और आटा गूँथते समय उसमें क्या डालें कि बरकत बढ़ जाए। अपने किचन में काम अपने तरीके से करती हैं और बहुत सारी चीज़ों को एक साथ करना भी पसंद करती हैं ताकि बाद में किसी चीज़ की कमी ना हो। जब हम वर्किंग वुमेन की बात करें तो सब्जियों को, आटे को पहले से ही सब कुछ रेडी करके रख लेती हैं, स्टोर करके, ताकि समय भी बचे और एक ही काम बार-बार ना करना पड़े। लेकिन आज हम शास्त्रों की माने तो आज हम एक ख़ास आपको बातें बताएंगे, क्योंकि ये काम अगर आप कर रही हैं तो कहीं ना कहीं आपके जीवन में जो तरक्की रुक गई है उसका कारण आपके घर का आटा हो सकता है। देखिए, शास्त्र कहता है कि आटा उतना ही गूंथना चाहिए जितनी आवश्यकता हो, और पहले से गूंथ कर रखने से आपके स्वास्थ्य को भी नुकसान होता है। वैसे आप आधे घंटा तक पहले गूंथ सकती हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा समय तक गूंथा हुआ आटा नकारात्मक ऊर्जा को सोख लेता है और इसके खतरे को भी बढ़ाता है। देखिए, अगर हम आपको विस्तार से बताएं तो आपके घर में चकला बेलन भी है, तवा भी है और आटा भी है। अब कई बार क्या होता है, आप बार बार झंझट में पड़ने से पहले क्या करती हैं, बस एक ही बार ढेर सारा आटा गूँथ कर रख ली, थोड़ा फ्रिज में रख दिया, रात में बन रहा है, दिन में बन रहा है। क्या आपको पता है, आटे को इस्तेमाल करने से ऐसा आटा बिल्कुल बचना चाहिए, क्योंकि एक बार में आप बहुत सारे आटे को गूँथ कर फ्रिज में रख देती हैं, ये अशुभ माना जाता है। क्योंकि आप आवश्यकता के अनुसार ही आटा गूँथें तो वो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो ये पिंड के समान हो जाता है। वैसे भी जब आप आटा गूँथती हैं ना तो हमेशा ही उस पर मुट्ठी की छाप डाल दें। मुट्ठी से आप समूचा उंगलियों को मोड़ लें और छाप डाल दें कि जैसे वो एक गोल सा पिंड ना दिखकर उसमें उबड़ खाबड़ टाइप से हो जाए। तो ये आटा फिर आपके जो निगेटिव एनर्जी है उसको आने से बचाएगा। लेकिन एकदम से चिकना करके आटा भूल कर भी मत रखें। कहा जाता है कि गूथे हुए आटे को घर पर रखना, दोबारा इस्तेमाल करना भी अशुभ होता है। तो ऐसे में घर का माहौल लड़ाई झगड़े या फिर स्वास्थ्य की समस्या लेकर आता है। अब पहले से वे गुथे आटे को रोटियाँ बनाकर खाने से भी स्वास्थ्य पर इसका थोड़ा सा प्रभाव गलत पड़ता है। तो इन चीज़ों से आपको बचना है। और ऐसे आटे की रोटी खाने से मानसिक टेंशन भी बढ़ता है, साथ ही शारीरिक स्वास्थ्य भी गड़बड़ होता है। इस बात का ध्यान रखें कि बचा हुआ आटा फ्रिज में ना रखें, बल्कि उसको आप रोटियाँ बना लें या फिर अपनी उंगलियों का निशान बना दें और फिर रखें। अब दूसरी बात, जब आप आटा गूंथती हैं तो उसके भी नियम है। पानी से तो गूंथा ही जाएगा, लेकिन आप उसमें थोड़ा सा दूध डाल दिया कीजिए। थोड़ा सा मतलब आप चाहें तो पूरा आटा भी गूंथ सकती हैं, ज़्यादा दूध है तो नहीं तो एक चम्मच डाल दें, आधा चम्मच भी डाल दें। ऐसा करने से उसकी जब आप रोटियों को ओवन पे, चूल्हे पे फुलाएंगी फुलके को, तो क्या होगा, उसकी जो खुशबू उठेगी ना, वो सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है, माँ लक्ष्मी को आकर्षित करता है। तो इस बात का हमेशा ही ध्यान रखिए। और चकला बेलन हमेशा साथ रखें, खड़ा करके बिल्कुल भी ना रखें। तवा है उसको दाहिनी तरफ रखें चूल्हे के, खड़ा करके ना रखें, साफ सुथरा करके छिपा कर रखें। और जो काम कर लेती हैं आप, खाना बना लेती हैं, तो हमेशा ही सफाई करके ही रखें। गंदे तवे पे खाना मत बनाइए। आपके घर में जो गेहूं के आटे हैं, आप चाहें तो उस आटे की पावर बढ़ाने के लिए, शक्ति बढ़ाने के लिए सूखा हुआ एक दो तुलसी का पत्ता डालकर रख सकते हैं। और जब आप रोटियां बनाएंगी तो पहले सबसे पहला एक छोटा सा रोटी बनाकर हटा लें और सबसे लास्ट में भी बनाकर हटा लीजिएगा। लास्ट वाला रोटी कुत्ते के लिए होता है और पहला रोटी गाय के लिए। अब महानगरों में गाय कुत्ता मिलना ज़रा दिक्कत में है, न नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, आप छोटी छोटी हटा लें, बनाकर एक टिक्की से बराबर डाल के भी आप हटा सकते हैं। बाद में कहीं आप डाल दीजिएगा, चींटियाँ खा लेंगी। इससे क्या होगा, आपकी सेविंग बढ़ेगी, आपके जीवन की मुश्किलें कम होंगी, आपके जो दोष हैं, पितृ दोष हैं या किसी भी तरह का दोष है, वो समाप्त हो जाएगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।